अबने बहुत से किसानों से सुना होगा कि वो केता है नियार मेरा प्लाव सही से वर्क नी कर रहा है जैसे कि समुंदर में लेहरें उठती है या रेत में जैसे लेहरें होती इस तरह से यह चल रहा था आपको भी फॉरिद न तो यह सावदा ने आपको क्या रखने प्लाव में क्या देखना उसके बाद में प्लव खरीदना तो नमस्कार दोस्तों आप देख're है एकरी टेक गुरुजीर में हूं आपका दॉस्त फॉरेशजाथ दोस्तों जैसे कि आप मेरे पास यह प्लाव के लिए हैं जैसे आपसे आपने प्लाव सही संगें वरक नहीं कर रहा है तो दिककता है प्लाव में दिक्कत है या फिर उसकी सेटिंग में दिक्कत है जो किसान भाई करनी पा रहा है जो सेटिंग किसान भाई को करनी वो तो हम बड़ी आसानी से करी सकते हैं जैसे कि इसका बैलेंस जैसे खेत में यह एक साइट में जुका हुआ चलता है यहां से तो जैसे कि आप तो लीप्ट की साइन लिके दिख शर्ट कर कया विसका शेटेंग कर शक्तें और अगर एक अधर हमेसा क्षिचान ने तियार मेरा प्लाव सफ इनिये मेद्श डिक्कत कहाती है कि जहां हमने सजट्ट कर दिखे लिए प्रलाव काम कर तो वहां बहुत बड़ी समझ्य आती है और जैसा कि मैंने अभी बताया भी था आपको कि प्लाव का मुख्य काम है मिट्टी को पलटना ना कि धक्का देना अब इस प्लाव में क्या दिक्कत आ रही है वह मैं आपको बताता हूं कहीं कहीं क्या होता है किसान तो अपने इस तर नहीं है वह मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो वहां चलते हैं जहां से हमने खेद को जोतने की शुरुआत करी थी तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहां से खेद की जूताई की शुरुआत करी थी और आपको लेरें दिख रही है जैसे की समु सेटिंग मैं भी जानता हूं कुछ मैंने एक्सपर्ट लोगों से पुछा सेटिंग के बारे में फिर हम सेटिंग करते-करते रहें लेकिन सेटिंग सही परकार से नहीं होई पिर भी सेटिंग करने के बाद इसका क्या रिजल्ट है वो मैं आपको दिखाता हूं ने वहां पर वह पर देखा था कितनी लेरे खेत में छूट रही थी अब यहां देखिए हमने सेटिंग करने पाद थोड़ा सा समतल दीख रहा है लेकिन फिर भी कहीं कहीं आपको यह लेरते दिख रही हैं अब यह लेरें क्यों दिख रही है मैंने इतना चलाने के बाद फिर लेको समझ में तो प्रोब्लम mean its la sequences कि इतनी खोक कर ली I was to fill 1 आदम लेली उसके बाद में मैने जिए समझ में आया की में एक इस प्रोब्लम मैं में एक तो लेरे सघ्एम् सेट शोड शोड़ाओ सेटिंग आपको दीखिरी दूसरी इसमें जैसे कि एक बार में जुताई करता हुआ जा रहा हूं तो काफी गहरा लग रहा परफेक्ट तरीके से खेत की जुताई हो रही है लेकिन जैसे ही मैं वापीस आउंगा तब इसका सेटिंग फिर बगड़ जाएगी तो दिक्कत फिर आप दूरी मापेंगे इसकी और इसकी दूरी में डिफेंट है तो यानि कि आप जैसे ही टॉपलिंग सेट करेंगे तो एक बार में सेट हो जाएगी दूसरी बात में वह दिक्कत आनी शुरू हो जाएगी इसके अलावाद जो आपको एक चीज और दिखाता हूं शायद के बेंड बेंड कर दिया हो लेकिन मेरे इसाब से इतना हेवी लोहा लगा हुआ आसानी से बेंड होने वाला तो यह नहीं अब दिक्कत क्या आती है कि हम जब भी प्लाव खरिदते हैं तो हम क्या करते हैं कि कुछ कम पैसों के चकर में एसे वर्क्षोप से प्लाव खरीद ले है जैसा कि इसका काम मिटी प्लेट ना है तो यह पूरी तरह से मिटी प्लेट भी नहीं पा रहा है पहली बात तो इसलिए लेरे चूट रही है दूसरी चीज सेट खेत में होनी पारा तो है तो मिनुफेक्चरिंग डिफेक्ट है तो आप जब भी प्लाव खरीदें या तो ऐसी विशुशनी जगह से खरीदें जहां पर फेक्टरी बड़ी चोटी माइने नहीं रगती है पहले आपको बतादू मैं एसी विशंशनी जगह से खरीदें जहां के काम वह प्लाव परेक्ट करता हो या फिर अगर अगर आपको लगे कि निया इससे इसमें भी कंफ्यूजन है तो आप एक काम कर सकते हैं जहां से भी प्लव खरीद रहे उसका पर डेमो लेके ही खरीदें दुकानदार से कंपनी वाला से बात कर लेकर मैं डेमो लूँगा सही परफेक्ट तरीके से चल जाएगा तो प्लव खरीदूगा नहीं त लमोर कहां भर खराब हुआ और खेती कराब हुए तो परफेक्ट तरीके से है कम करने वाला प्लाव ही कीजहें नहीं चाहिए कहीं से खरीदें कुछ काम मिस्त्रियों को फिट करने में रहता है कहीं कोई तरीके से फिट करता है कहीं तरीके से फिट नहीं करता तो वही प्रेशन इसमें आती अब पता नहीं कहां से खरीदा गया है मैं इस बारे में जाना नहीं चाहता और आपको बताना भी नहीं चाहता लेकिन कुल मिला कि इसमें manufacturing defect की वज़े से जितने भी पैसे लगें उसका सई परकार से उप्योग नहीं हो रहा है मेरा आखरी में यह कहना है कि जहां से भी आप खरीदें देख परक के सोच समझ के खरीदें डेमो लेके खरीदें ताकि अपने पैसे व्यार्थ नहीं जाए तो यह था इस प्ल अगया जो लगके रिवरसे बना देते हैं और हाँ एक दिन कमेंट में क्यूशन पूचा था हमारे भाई ने कि मैं रिवर्से बल लेना चाहिए सादा अप्लावल लेना चाहिए तो बहुता हूं कि आज अगर नया पुराव से बल पर ही जाहिएं क्योंकि काम तो उससे बै या फिर इसका और भी कोई सोलुशन आपको पता है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं और वीडियो यहां तक देखा तो वीडियो को लाइक कर दीजे अपने दोस्तों को शेर कर दीजे और खेती किसानी कि ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और काया है